वेलकम एवरीवन, मैं हूं प्रतीक्षा। गाइस, लास्ट मूवी के अंदर ब्राजील के कार्निवल्स में हमने ब्लू मकाओ की स्टोरी देखी थी, जहां पर ब्लू और ज्वेल तो साथ रहने लगे थे, लेकिन साथ ही साथ नाइजल के बारे में भी कुछ पता नहीं चला था, यानी कि मूवी का विलन अभी भी जिंदा है। लेकिन क्या आज के टाइम में भी लोग इन बर्ड्स को जिंदा रहने के लिए जगह देंगे या फिर नहीं देंगे? तो चलिए फिर बिना प्रतीक्षा कराए आज हम सभी लोग अमेज़न के जंगलों में चलेंगे। मूवी के स्टार्टिंग हमें ब्लू और ज्वेल के साथ में दिखाई जाती है, जो कि बहुत हैप्पीली एवर आफ्टर की तरह रियो में रह रहे थे। इन दोनों के तीन बहुत प्यारे प्यारे से छोटे बच्चे भी हुए थे, जो कि बहुत ही ज्यादा शैतान थे और वो एक बर्ड को रॉकेट के साथ में बांध के उड़ाने वाले थे। सही टाइम पे ब्लू पहुंच जाता है, जो कि उस बर्ड को तो बचा लेता है लेकिन खुद को नहीं बचा पाता और सीधा ऊपर जाके ब्लास्ट होता हुआ नीचे पहुंचता है। जिसके बाद हमें लिंडा और टूलियो दिखाए जाते हैं। ये लोग अब नए बर्ड की स्पीशीज को ढूंढने के लिए अमेज़न के जंगलों में घूम रहे थे, साथ ही साथ एक बर्ड को इसी फॉरेस्ट में छोड़ने के लिए भी आए थे। इन दोनों ने शादी कर ली थी और अब उस बर्ड को छोड़ने के बाद वही बर्ड इन दोनों को इंडिकेट करती है कि आगे कुछ जरूर बुरा है। आगे देखने पे पता चलता है कि ये दोनों ही एक बहुत बड़े वाटरफॉल के अंदर गिरने वाले हैं, लेकिन जब ये बाहर आते हैं अपनी जान बचा के तो इनके ऊपर से एक ब्लू मकाओ उड़ता हुआ जाता है। अभी तक ब्लू मकाओ के अंदर सिर्फ ब्लू और ज्वेल ही आखिरी बर्ड्स थे, लेकिन अमेज़न के जंगल में एक और फेदर देखने के बाद इन्हें लगता है कि शायद और भी बर्ड्स यहाँ पर हो सकते हैं। सीन वापस रियो में शिफ्ट होता है, जहाँ पर ब्लू अपने बच्चों को इंसानों के जैसा रहना सिखा रहा था। ब्लू अच्छी खासी कुकिंग करता था, इसी के कारण वो पैनकेक्स बना रहा था। यहाँ पे ज्वेल अपने बच्चों को उड़ना और हंटिंग करना सिखाना चाहती थी, इसी कारण वो एक नट भी लेकर आई थी। इन दोनों के ही आर्ग्यूमेंट के अंदर ये टीवी पे न्यूज देखते हैं कि कैसे लिंडा और टूलियो को ब्लू मकाओ की और भी ज्यादा स्पीशीज मिली है और शायद वो अमेज़न के अंदर इन्हें जल्दी ढूंढ भी लेंगे। ये बात सुनते ही ज्वेल को फील होता है कि उनके जैसे और भी बर्ड्स हैं और शायद उन्हें ढूंढने के लिए पूरी फैमिली को अमेज़न जाना चाहिए। ब्लू भी इस बात के लिए मना नहीं करता। ब्लू अपने सारे फ्रेंड्स को बताने के लिए जाता है कि वो जल्दी अमेज़न जाने वाला है, लेकिन उसके बाकी के दोस्तों को भी लगता है कि वो यहाँ रह के क्या करेंगे और साथ ही साथ इनमें से दो बर्ड्स को ब्राजील के कार्निवल के लिए एक अच्छा परफॉर्मर भी चाहिए था, इसलिए ये सब भी ब्लू की फैमिली के साथ ही अमेज़न चले जाते हैं। ब्लू को ह्यूमन गैजेट यूज करने की आदत थी, इसी के कारण वो जीपीएस से ट्रैक करता हुआ आगे बढ़ता जाता है, लेकिन कई बार उसका रास्ता गलत होता जाता है और अब ज्वेल भी इन चीजों से गुस्सा करने लगी थी। इसी के साथ हम नाइजल को देखते हैं जो कि जिंदा बच गया था और अब एक फ्यूचर दिखाने वाले आदमी ने नाइजल को पकड़ लिया था। इसी के साथ यहाँ एक पॉइजनस फ्रॉग भी थी। नाइजल की लाइफ बहुत बोरिंग चल रही थी और तभी उसे उड़ते हुए ब्लू और ज्वेल दिखाई देते हैं, जिनसे वो बदला लेना ही चाहता था। इसी के कारण वो अपने ही मालिक को मार पीट के वहाँ से उड़ जाता है और जिस शिप के अंदर ब्लू की पूरी फैमिली थी, नाइजल भी उसी शिप के अंदर बैठ जाता है। रात होने का इंतजार करता है कि जैसे ही रात होगी तो वो ब्लू को जान से मार देगा फ्रॉग के पॉइजन से। रात होने के बाद सारे के सारे सो जाते हैं। इस फ्रॉग का नाम गैबी था और हमें पता चलता है कि गैबी नाइजल को बहुत प्यार करती है। नाइजल के उठने के बाद वो गैबी के साथ जाता है और ब्लू को जैसे ही मारने वाला होता है तो उसके साथ जो दूसरा एनिमल था उसका मुंह एक बॉटल के अंदर फंस जाता है। इसी के कारण वह अलार्म बज जाता है और सारे के सारे लोग एक साथ उठ जाते हैं। शिप के अंदर भगदड़ मच जाती है और वहाँ के ह्यूमंस इन जानवरों को नीचे फेंक देते हैं। कैसे तैसे करके नाइजल ब्लू का पीछा करते हुए भी अमेज़न पहुंच ही जाता है।
इसी के साथ हम इस मूवी के मेन विलन को देखते हैं, जिसका मेन काम था ट्री स्मगल का, यानी कि बड़े बड़े जंगलों से सारी ट्रीज को काट देना और उसके बाद उन्हें बेचना। ये बॉस अब खुद चल के अमेज़न के जंगलों में पहुंच चुका था और अपने लोगों को बोलता है कि मुझे पता है कि यहाँ पे लकड़ी काटना इलीगल है, लेकिन ये जो बर्ड लवर्स यहाँ पर एक मकाओ की स्पीशीज ढूंढ रहे हैं और अगर उन्हें वो स्पीशीज मिल गई तो शायद ये एरिया फॉरेस्ट प्रोटेक्ट में चला जाएगा, जो कि मैं कभी नहीं चाहता। तो जितना जल्दी हो सके इन दोनों को ढूंढ के मार डालो। यहाँ पे ब्लू के साथ में सारे बर्ड्स एक साथ में आगे बढ़ते जा रहे थे। लिंडा को भी एक बार के लिए आवाज आई थी ब्लू की और उसे लगा कि ब्लू आसपास में ही है। तभी काफी सारे अलग अलग बर्ड्स आके ब्लू की पूरी फैमिली को उड़ा के एक जगह पे ले आते हैं। तब यहाँ का लीडर निकल के आता है, जो कि ब्लू को कहता है कि तुम आखिर कहाँ से आए हो। और एक दूसरे मकाओ के गले में जब मिंट फंस जाता है तो ब्लू बोलता है कि ये मिंट है, बस तुम इसे खा भी सकते हो, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। लेकिन यहाँ का लीडर ब्लू के ऊपर चिल्लाने लगता है। ज्वेल को गुस्सा आता है और वो लड़ने के लिए आगे बढ़ती है, लेकिन जैसे वो इस लीडर के सामने देखती है तो उसे पता चलता है कि ये तो उसके फादर हैं, जो कि बचपन में ही उससे बिछड़ गए थे। इन दोनों का रीयूनियन बहुत ही अच्छा था। और उसके बाद में लीडर अपनी ग्रैंड चिल्ड्रंस को भी देखता है और उस पूरे फॉरेस्ट में चिल्ला चिल्ला के बताता है कि ज्वेल वापस आ गई है। इसी के साथ यहाँ पे एक नए कैरेक्टर की एंट्री होती है जिसका नाम रॉबर्टो था। अब गाइस फ्रेंड का मतलब तो आप सभी जानते हैं। रॉबर्टो आते ही ज्वेल पे खूब सारी लाइन मारने लगता है। बेचारा ब्लू तब भी चुप रहता है। सभी मिलके एक साथ बहुत एंजॉय करते हैं, यानी कि ज्वेल के आने का सेलिब्रेशन करते हैं। यहाँ नाइजल को काफी दूर से एक ब्लैक मकाओ दिखता है। इसी के कारण वो गैबी को कहकर एक पॉइजन स्टिक बनवाता है और उसके बाद में जैसे उस ब्लू मकाओ पे झपट्टा मारता है तो असल के अंदर वो ब्लू नहीं निकलता बल्कि कोई और ही बर्ड निकलता है और नाइजल सीधा पहुंच जाता है ऑडिशन के अंदर। यहाँ रात रुकने के लिए रॉबर्टो ने ब्लू की फैमिली को कहा था कि आज रात तुम मेरे घर पे रुक जाना, लेकिन ब्लू ने कहा कि तुम्हारा घोंसला थोड़ा छोटा होगा और हम लोग टोटल पांच मेंबर्स हैं तो शायद तुम्हारा घर छोटा पड़ जाए। तब रॉबर्टो कहता है कि एक बार चल के तो देखो मेरे घर पे, और वहाँ जाने के बाद पता चलता है कि ये तो एक बहुत बड़ा घर है जिसके अंदर बच्चे आते ही बहुत खुश हो जाते हैं। रात होने पर ज्वेल अपने बच्चों को सुलाती है और ब्लू के साथ में इस पूरे एनवायरनमेंट को बहुत खुशी खुशी एंजॉय करने लगती है। यहाँ लिंडा को भी रात में लगता है कि शायद उसके कैंप के बाहर कोई है, लेकिन बाहर आने के बाद उसे सिर्फ और सिर्फ एक मंकी मिलता है और ये मंकी उसी बॉस का था जिसने लिंडा और टूलियो के ऊपर नजर रखने के लिए भेजा था। यहाँ अगली मॉर्निंग ब्लू को सभी मजाक मस्ती से उठाते हैं और उसी टाइम पे यहाँ ज्वेल के फादर पहुंच जाते हैं, जो कि ब्लू को कहते हैं कि चलो आज तुम्हारी ट्रेनिंग का टाइम है, अगर तुम्हें यहाँ पे सर्वाइव करना है तो तुम्हें इन जंगलों के बारे में जानना पड़ेगा। ब्लू हमेशा से अपना किट अपने साथ रखा करता था, लेकिन यहाँ के लीडर को ये सारे ह्यूमन गैजेट्स नहीं पसंद थे। यहाँ एक तरफ ऑडिशन चल ही रहा था जहाँ पर काफी सारे अच्छे अच्छे परफॉर्मेंस भी हो रहे थे, लेकिन कुछ ही देर बाद वहीं के फॉरेस्ट के जानवर आपस में एक दूसरे को खाने लग रहे थे। यहाँ ज्वेल के फादर ब्लू को काफी सारी चीजें सिखाते हैं। इनमें से एक भी चीज में ब्लू परफेक्ट नहीं था, ना तो वो कोई टेस्ट पास कर पा रहा था और ना ही यहाँ की चीजों को समझ पा रहा था। ज्वेल के फादर कहते हैं कि ये सारी चीजें रॉबर्टो ने पहली बार में ही सीख ली थी। ये दोनों बर्ड जिस ट्री पे आके बैठते हैं तभी वहाँ पे रेड मकाओ की टीम पहुंच जाती है, लेकिन ज्वेल के फादर उन्हें ये कहकर भेज देते हैं कि ये तुम्हारा एरिया नहीं है तो तुम यहाँ पे नहीं आ सकते हो। असल के अंदर इस फॉरेस्ट के अंदर भी यही स्ट्रेटेजी चलती है कि ब्लू मकाओ का एक एरिया है और रेड मकाओ का दूसरा एरिया है।
ज्वेल के फादर ब्लू को उल्टा सीधा कह देते हैं कि तुम तो एक पेट हो, तुम तो इंसानों के बीच में रहते हो, तुम्हें कुछ भी नहीं आता। यहाँ लिंडा और टूलियो भी जब आगे की तरफ बढ़ रहे थे ब्लू फैदर को ढूंढते हुए, तो इन्हें एक आदमी मिलता है जो कि पेड़ काट रहा था। लिंडा उसे रोकने की कोशिश भी करती है, लेकिन वहाँ पे और आदमी आ जाते हैं। यहाँ ज्वेल के फादर रॉबर्टो को कहते हैं कि मुझे ब्लू बहुत डाउटफुल लग रहा है, हो सके तो तुम उस पर नजर रखना। इसी के साथ वो ये भी कहते हैं कि इंसान बहुत ज्यादा आगे तक आ चुके हैं, तो मैं चाहता हूँ कि तुम्हारी पूरी टीम अलर्ट रहे। यहाँ अब नाइजल की बारी थी और अब जब अगर उसे ब्लू को मारना था तो इस ग्रुप के अंदर उसे शामिल भी होना था। इसी के कारण वो बहाना बनाता है कि वो ब्राजील के कार्निवल में पार्टिसिपेट करना चाहता है और खुद का बहुत अच्छा परफॉर्मेंस देके यहाँ पे सबको इम्प्रेस कर देता है। बाकी के बर्ड्स नाइजल को कहते हैं कि तुम सेलेक्ट हो चुके हो और तुम हमारे साथ में रियो चलोगे। अच्छा हुआ इन लोगों ने ये नहीं बोला कि you are coming to Mumbai. खैर back to the story, Blue यहाँ पे फिर से लिंडा और टूलियो को ढूंढने लगता है, लेकिन ज्वेल बार बार में कहती है कि क्या तुम इस मोमेंट को एंजॉय नहीं कर सकते हो, तुम बार बार में उन्हीं को ढूंढने का कर रहे हो। ब्लू कहने लगता है कि शायद हमें यहाँ पे रुकना नहीं है, हमें यहाँ से जाना है और इस जगह को बचाने के लिए हमें आखिर लिंडा को ढूंढना ही पड़ेगा। इसी के कारण ब्लू अपने दोस्तों के पास जाता है और जाके ज्वेल के बारे में कहता है, लेकिन दोस्त यही समझा के भेजते हैं कि कोई दिक्कत नहीं है भाई, तुम्हें बस अपनी वाइफ को खुश रखना है, वो जो कह रही है वो सही कह रही होगी। तब ब्लू को एक सपना आता है जिसके अंदर उसे ज्वेल दिखाई देती है और ज्वेल को नट्स बहुत पसंद थे। इसी के कारण रात में ब्लू अकेला ही निकल जाता है नट्स को लेने के लिए, ताकि वो ज्वेल को मॉर्निंग में ब्रेकफास्ट दे सके। यहाँ लिंडा और टूलियो इन लोगों से बच के आगे की तरफ भाग रहे थे। दूसरी तरफ ब्लू भी गलती से उसी पेड़ पे जाके बैठता है जो कि रेड मकाओ के एरिया में था और अब सारे के सारे रेड मकाओ ब्लू को साफ तरीके से बोल देते हैं कि अब तो वॉर होगी, तुम जिस पेड़ पे बैठे हो वो गलत पेड़ है और तुम हमारे नट्स नहीं ले सकते हो। ब्लू समझाने की कोशिश करता है कि हम बात करके सारा मामला सुलझा लेंगे, लेकिन ये बर्ड्स नहीं मानते। ब्लू आके जब ये बात ज्वेल के फादर को बताता है तो वो और ज्यादा भड़क जाते हैं कि तुम हमेशा क्यों गड़बड़ करते रहते हो, अब तो वॉर होके ही रहेगी। रॉबर्टो की अब सारी टीम को तैयार कर दिया जाता है वॉर के लिए। यहाँ लिंडा और टूलियो भागते हुए एक कैंप तक पहुंच जाते हैं। उन्हें लगता है कि मदद मिलेगी, लेकिन असल के अंदर वो इसी बॉस के पास पहुंच जाते हैं जो कि इन्हें पकड़ना ही चाहते थे। वो लिंडा और टूलियो को एक पेड़ से बांध देता है। यहाँ वॉर की तैयारी स्टार्ट हो चुकी थी, जहाँ पर एक तरफ पूरी ब्लू मकाओ की टीम थी और वहीं दूसरी तरफ रेड मकाओ की टीम थी। गाइस इस मूवी के ग्राफिक्स ना सीरियसली मैं बता रही हूँ बहुत ही ज्यादा ब्यूटीफुल तरीके से बनाए गए हैं। स्नूकर के जैसा ये गेम था जिसे देख के ब्लू कहता है कि मैं ऐसे खेल सकता हूँ, आप प्लीज मुझे भेजिए, लेकिन ब्लू को नहीं भेजा जाता। फर्स्ट गोल तो रॉबर्टो की टीम ही करती है, लेकिन आगे जाके रेड मकाओ की टीम लीड लेने लगती है। धीरे धीरे करके काफी सारे गोल रेड मकाओ के हो जाते हैं और ब्लू मकाओ की टीम से एक मकाओ इंजर्ड भी हो जाता है। तब जाके ब्लू को भेजा जाता है। ब्लू भी बहुत अच्छा गेम खेलता है और लीड करता हुआ गोल भी कर देता है, लेकिन गलती से वो खुद ही के गोल में गोल करता है। ब्लू मकाओ की सारी टीम हार जाती है सिर्फ और सिर्फ ब्लू के कारण। डिसअपॉइंटेड होने के कारण ज्वेल के फादर ब्लू को बहुत बुरा बुरा बोलते हैं और अब ब्लू यहाँ पर एक मिनट भी नहीं रहना चाहता था। इसी के कारण वो ज्वेल को बोलता है कि अब हमें यहाँ से चलना चाहिए, लेकिन ज्वेल कहती है कि मैं नहीं जाऊंगी, मुझे यहीं पे रहना है। इसी के कारण ब्लू अकेला ही लिंडा और टूलियो को ढूंढने के लिए चला जाता है। यहाँ पे वुड कटर की टीम काफी सारे जंगल को काट चुकी थी। ब्लू को आगे जाने के बाद में लिंडा और टूलियो के बारे में कुछ पता चलता है क्योंकि यहाँ पर एक पिक्चर पड़ी थी।
लेकिन चीजों की टूटी फूटी होने के कारण ब्लू को डाउट होता है कि आखिर ये दोनों कहाँ गए हैं। उसी टाइम पे रॉबर्टो पहुंच जाता है जो कि ब्लू को कहता है कि मुझे पहले से ही डाउट था कि तुम आदमियों से मिले हुए हो, ह्यूमंस हम सबको मार रहे हैं और तुम उन्हीं लोगों का साथ दे रहे हो। ब्लू कुछ समझा पाता उससे पहले तो यहाँ दो बहुत बड़े क्रेन आ जाते हैं जो कि ऑलमोस्ट रॉबर्टो को मारने ही वाले थे, लेकिन ब्लू उसकी जान बचा लेता है और कहता है कि हम ये सब कुछ रोक सकते हैं, हमें बस लिंडा की मदद चाहिए। मैं जाके लिंडा और टूलियो को ढूंढता हूँ, तुम जाके सारे बर्ड्स को अलर्ट करो। यहाँ रॉबर्टो जब ज्वेल के फादर को ये सब बताता है तब वो कहते हैं कि ब्लू गद्दार निकला, उसने सबको धोखा दिया है और अब हम सभी को यहाँ से भाग जाना चाहिए। लेकिन तभी ज्वेल मना करती है और कहती है कि ब्लू ऐसा नहीं है, बल्कि ब्लू हम सबको बचाना चाहता है और मैं उसके बिना कहीं भी नहीं जाऊंगी। तब तक वहाँ ब्लू आता है और सबको समझाने की कोशिश करता है कि इंसान उतने बुरे भी नहीं होते जितने वो दिखाई देते हैं, कुछ लोग अच्छे भी होते हैं और अब अगर हम सभी बर्ड्स को जिंदा रहना है तो उनकी मदद लेनी ही पड़ेगी। ब्लू ने लिंडा और टूलियो को पहले ही ढूंढ लिया था और उन्हें आजाद भी कर दिया था। इसी के कारण लिंडा और टूलियो जाके उन सारे जेसीबी के सामने जाके खड़े हो जाते हैं और कहते हैं कि यहाँ पे कोई किसी भी ट्री को नहीं काटेगा, ये इन बर्ड्स का घर है। लेकिन कोई भी जेसीबी रुकने के लिए तैयार नहीं थी, वो धीरे धीरे करके आगे बढ़ती जा रही थी। तभी यहाँ पर ब्लू मकाओ की सारी की सारी टीम एक साथ में पेड़ों के ऊपर बैठ जाती है और ज्वेल के फादर के ऑर्डर के साथ में ही सारे के सारे बर्ड्स उड़ के इन लोगों के ऊपर अटैक कर देते हैं। देखते ही देखते सारे लोग अपनी अपनी गाड़ियां छोड़ के भागने लगते हैं। रेड मकाओ की टीम भी आती है और कहती है कि इस पार्टी को तुम अकेला कैसे एंजॉय कर सकते हो। इसी के साथ में ब्लू और रेड मकाओ की सारी टीम एक साथ में इन लोगों पे अटैक करती है। एक आदमी खुद की क्रेन को लेकर आगे बढ़ता ही जा रहा था, लेकिन तभी वहाँ लिंडा की क्रेन आगे बढ़ती है और उसे फाइट करने लगती है। इनके बीच में ज्वेल के फादर आ गए थे, लेकिन तभी टूलियो आके उसे बचाता है और उस बर्ड की सोच को चेंज कर देता है कि इंसान इतने भी बुरे नहीं होते। आखिरकार सारे के सारे लोग एक साथ भाग जाते हैं। मकाओ की टीम जीत चुकी थी, लेकिन अभी भी ये बॉस सारे पेड़ों को ब्लास्ट करने वाला था बॉम्ब लगा के। जैसे ही ब्लू देखता है तो इन बॉम्ब्स को लेके उड़ने वाला था, लेकिन सेम टाइम पे एक बहुत बड़ा एनाकोंडा इस बॉस के सामने खड़ा हो जाता है। नाइजल ने अभी भी ब्लू का पीछा नहीं छोड़ा था और वो बॉम्ब और ब्लू के साथ में ही हवा में उड़ने लगता है। ब्लू उसे बहुत समझाता है कि छोड़ो इसे, छोड़ो नहीं तो तुम मारे जाओगे। और आखिर में ऊपर जाके वो बॉम्ब बहुत बड़ा ब्लास्ट करता है, लेकिन ब्लू ब्लास्ट होने से पहले ही नीचे आ चुका था और ज्वेल के साथ एक पेड़ के अंदर लटक जाता है। ये दोनों ही एक दूसरे से लड़ रहे थे, स्लैप फाइट कर रहे थे, लेकिन गैबी ब्लू को देख चुकी थी और खुद का वैनम थ्रो करती है ताकि ब्लू मर जाए, लेकिन वो स्टिक भी जाके सीधा नाइजल को ही लगती है कि तभी वहाँ नाइजल खूब सारा ड्रामा करता है कि ये मेरी आखिरी रात है, आज के बाद मैं मर जाऊंगा, मेरा इस दुनिया में कोई भी नहीं है। तभी गैबी भी आती है और बोलती है कि नाइजल अगर तुम जिंदा नहीं रहोगे तो मैं भी मरूंगी। गैबी यहाँ खुद ही का जहर पी लेती है। ब्लू और ज्वेल के बच्चे बहुत स्मार्ट थे, जो कि गैबी को देखते ही पहचान जाते हैं कि ये कोई वैनम वाली फ्रॉग नहीं है, बल्कि इसका कलर ही ऐसा है। ये बात सुनते ही नाइजल उठ जाता है और कहता है कि क्या मैं नहीं मर रहा। और इसी के साथ में हमें वो बॉस दिखाया जाता है जो कि इस टाइम एनाकोंडा के पेट में था। रिपोर्टर्स अमेज़न पहुंच चुके थे और लिंडा और टूलियो का इंटरव्यू लेने लगते हैं।
साथ में ब्लू भी था, जिन्होंने मिलकर ब्लू मकाओ की बहुत बड़ी स्पीशीज को एक्सप्लोर किया है और अब गवर्नमेंट के थ्रू इस पूरे एरिया को सिक्योर कर दिया गया था। रात होने पे सारे बर्ड्स एक साथ में इसी चीज का सेलिब्रेशन करते हैं, मानो कि यहीं पे इन्होंने ब्राजील का कार्निवल कर दिया था और ये कॉन्सर्ट बहुत ही प्यारा था। आखिर में ज्वेल के फादर भी आते हैं जो कि ब्लू को अब अपना सन इन लॉ एक्सेप्ट कर चुके थे। इसी के साथ गाइज ये शानदार बर्ड्स की मूवी यहीं पे खत्म होती है। आप सभी लोगों को ये मूवी कैसी लगी मुझे जरूर बताइएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं आप सभी लोगों से अगली मूवी में, तब तक के लिए टाटा।